बच्चों, आज अपन एसएससी, बैंक, नेवी, एयरफोर्स और जबकि अन्य कंपटीशन एग्ज़ाम हैं उनके में आने वाले मैथमेटिक्स के कुछ क्वेश्चन करेंगे। ठीक है बच्चों, आप उसमें से सबसे पहले आज टॉपिक अपन पढ़ेंगे, सबसे इजी टॉपिक स्क्वायर का। ठीक है, तो थोड़ो थोड़े बच्चों इसको ध्यान से समझिएगा क्योंकि ये आपकी हमेशा काम आने वाली चीज़ है और मैं आपको आज इसकी ट्रिक के द्वारा समझा रहा हूँ, इसको थोड़ा ढंग से समझिएगा। बस छः एग्जाम्पल अपन करेंगे, उसमें से आपको पूरा का पूरा बच्चों समझ में आ जाएगा। चलो बच्चों इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा। अब देखो, सबसे पहले मैंने एग्जाम्पल लिया चौपन का, मुझे वर्ग ज्ञात करना है। ऐसे यदि आप मल्टीप्लाई करोगे, चौवन को चौवन से मल्टीप्लाई करोगे तो आपको बहुत टाइम लगेगा, नहीं नहीं कर, ज़्यादा से ज़्यादा आपको दो मिनट लग जाएगी। ठीक है, अब इस चौवन के स्क्वायर को मैं आपको तीन सेकंड के अंदर बता रहा हूँ कैसे अपन चौवन का स्क्वायर निकालेंगे। ठीक है, तो देखिए इस चौवन का स्क्वायर कैसे निकालें। सबसे पहले आप दो लाइन खींचिएगा, चौवन का स्क्वायर अपने को ज्ञात करना है। ठीक है, अब चौवन का स्क्वायर ज्ञात करना है तो देखो सबसे पहले पांच का स्क्वायर, यहां लिखो पांच का स्क्वायर कितना हुआ पच्चीस। अब इसके बाद में कितने हैं चार, ये कितना हुआ चार का वर्ग सोलह। ठीक है, अब दूसरी, ये तो हुई पहली स्टेप। अब दूसरी स्टेप में आपको क्या करना है, इसको इससे मल्टीप्लाई करना है, चार, पांच को चार से मल्टीप्लाई करना है, पांच को चार से मल्टीप्लाई करा ट्वेंटी आया। अब ट्वेंटी जो मल्टीप्लाई करेगा इसको इससे मल्टीप्लाई, ट्वेंटी को टू से करो तब आया फोर्टी। तो ये लिखो यहाँ पे चार और यहाँ पे जीरो। अब इनको टोटलिंग कर दो। अब ऐसा एक बात याद रखनी है बच्चों, स्टार्टिंग में जहां यहाँ इकाई के यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं लिखना है, ये बात हमेशा आपको ध्यान रखनी है। अब इनको सिक्स वन नाइन टू, ठीक है। अब आई उनतीस सौ सोलह। अब एक दूसरा एग्जाम्पल लेके चलें, फोर्टी फोर का वर्ग का स्क्वायर ज्ञात करना है। वैसे जैसे पहले बताया था, लाइन खींचो दो। अब देखो स्टार्टिंग के चार का वर्ग सिक्सटीन, इसका वर्ग सिक्सटीन। अब चार को चार से मल्टीप्लाई करा सोलह, सोलह को दो से मल्टीप्लाई करो, दो से मल्टीप्लाई किया बत्तीस, तो यहाँ आएगा तीन और यहाँ आएगा, दोबारा बच्चों बता रहा हूँ, यहाँ पर कुछ भी नहीं लिख, इसके नीचे कुछ भी नहीं लिखना है, ठीक है। अब इसको सरल करो, सिक्स थ्री नाइन वन। अब पहले जो मैंने फिफ्टी फोर का आपको बताया था उसमें आप ज़्यादा से ज़्यादा आपको पंद्रह सेकंड लगे थे, थोड़ा समझ में आया। इसके बाद में जैसे जैसे अपन एक्सरसाइज सवाल और निकालते जाएंगे अपने को टाइम बचता जाएगा, ठीक है। अब अपन निकालेंगे, एक निकाल लो, सिक्सटी सिक्स का वर्ग निकालना है। सिक्सटी सिक्स का वर्ग निकालेंगे तो वही चीज वापस कंडीशन लगाओ, सिक्सटी सिक्स का थर्टी सिक्स, छत्तीस हो गया और यहाँ भी छत्तीस। अब तीन को छः को छः से गुणा करो छत्तीस, दो से मल्टीप्लाई और करना है इसको बहत्तर, तो यहाँ सेवन लिखो यहाँ टू लिखो, सिक्स फाइव सेवन, सात और छः जोड़ना है, टोटल करना है, सात और छः तेरह और एक थ्री और चार, ये इसके आए आंसर। अब मैं आपको एक दूसरा एक एग्जाम्पल बता रहा हूँ, थोड़ा सा इससे हटके एक एग्जाम्पल बता रहा हूँ 96 का। 96 में आपको सबसे पहले ध्यान रखना है, चीज़ तो स्टार्टिंग की तो वही करनी है, ये कीजिएगा। नाइन के स्क्वायर कितना हुआ 81, ये 81 लिखा। इसके बाद में देखो सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स, ये इतनी बात आई समझ में। अब इसके बाद में मैंने दूसरी कंडीशन बताई थी, ये तो फर्स्ट स्टेप हो गई। यदि मैं इसको स्टेप फर्स्ट दे दूं और इसको अब देखो नाइन को सिक्स से मल्टीप्लाई करा forty two, forty five, forty four. अब इसको वापस आपने टू से मल्टीप्लाई आठ पाँच दूनी दस, कितना हुआ वन जीरो एट। अब देखो तीन डिजिट आ गई। इसमें आपको क्या करना है, मैंने सबसे पहले यही बताया था कि जो ये वैल्यू आ रही है इसके नीचे आपको कुछ नहीं लिखना है, इसके आगे आप कुछ भी लिख सकते हो। अब देखो आठ लिखो और यहाँ जीरो लिखो, तो यहाँ कितना हुआ जोड़ो एट सिक्स ग्यारह दो और नौ, कितने आई बानवे और सोलह। अब एक, एक उदाहरण और बता दूं आपको लास्ट। अब आपको ज्ञात करना है ट्वेंटी फोर का।
ट्वेंटी फोर का ज्ञात करना है तो स्टेप तो वही करनी है, दो का चार आ गया, अब चार का कितना आया? सोलह। अब इसके बाद में आपको ज्ञात करना है, इनको देखो दो से मल्टीप्लाई करो, चार से तो आठ आठ सौ को दो से मल्टीप्लाई करा, सोलह आया। अब देखो सोलह तो आप लिख दोगे, एक तो यहाँ लिखना है, एक सोलह यहाँ लिखना, छह लिखना है, इसके नीचे अपन लिख, अब देखो यहाँ पे हमेशा याद रखनी अपने यहाँ पर दो डिजिट होनी जरूरी है। दो डिजिट कैसे होगी, यदि मैं इनके आगे जीरो लगा दूं तब एक डिजिट हो जाएगी, यदि मैं यहाँ डिजिट लगा दूं तो फोर्टी हो जाता, तो फोर्टी किसी की स्क्वायर तो होती ही नहीं है। इस हिसाब से मैं इधर जीरो लगा रहा हूँ, थोड़ा ध्यान से समझिएगा। जीरो चार सिक्सटीन एक छः, अब इनको टोटल करो, छः सेवन फाइव, पाँच सौ छिहत्तर, तो ट्वेंटी फोर का स्क्वायर कितना होगा, पाँच सौ छिहत्तर होगा। ठीक है, अब इसी प्रकार बच्चों आप अलग-अलग निकाल सकते हो। जैसे अब आप आपने कितने ले लेगी, एट्टी नाइन ले लो, एट्टी नाइन का निकाल सकते हो, सेवेंटी नाइन का निकाल सकते हो, सिक्सटी नाइन का स्क्वायर, इस प्रकार अपन निकाल सकते हैं। थोड़ा इसको ध्यान से समझिएगा, ध्यान से पढ़िएगा, ठीक है। बहुत ही इजी ट्रिक है, आपको ये हर चीज़ में आती है, हर कंपटीशन एग्जाम में आती है, SSC, bank, navy, NDA, defence, defence में हर एग्जाम कंपिटिटिव, आरपीएससी, आरपीएससी की एग्जाम में हर एग्जाम में आती है बच्चों। राजस्थान राज पुलिस, दिल्ली पुलिस, मेट्रो, हर जगह एग्जाम में आपकी आती है। थोड़ा इसको डीपली पढ़िएगा स्क्वायर को। और अगले वीडियो में आपको मेरे हिसाब से इस वीडियो के अलावा कोई वीडियो देखना ही नहीं पड़ेगा, ध्यान से समझिएगा बच्चों। इसके बाद में अपन घन की ले, घन की तीन वे तीन का स्क्वायर, तीन वैल्यू, अब नौ नौ सौ निन्यानवे का स्क्वायर निकालना है। ये वैल्यू इस अगले वीडियो में आपको यह बताया जाएगा कि तीन अंकों वाली संख्याओं का अपन स्क्वायर कैसे करेंगे। थोड़ा सा ध्यान से इसको पढ़िएगा, स्क्वायर को, टू डिजिट वाले स्क्वायर को, ठीक है बच्चों। मेरे हिसाब से आपको समझ में आ रहा होगा। ज़्यादा से ज़्यादा इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बच्चों। धन्यवाद।